पापी है, महादुराचारी, हम संसारी हैं, भोगी हैं, हम बाल बच्चा लेके, अरे कौन बाल बच्चा, ये तो आपका मान मानसिकता, अज्ञानता है, ये तो मोह है, माया है, एक भ्रम भूल को ही आप उसको धारण करके बैठे हैं। कौन सा बाल बच्चा लेके आप आए थे संसार में? जिस दिन आए थे उस दिन तो एक अबोध बालक, नग्न बालक रूप में धरित्री में आए, किसी को जानते नहीं है, सब आगंतुक संबंध, धीरे धीरे संबंध बनता गया। एक अजान जानते नहीं, ऐसे एक कन्या के साथ हमारी शादी करा दिया, कौन है जानते नहीं, कौन पुत्र, फिर नवागत ये सब आए हैं संसार में, हम उसको मान लिया मेरा पुत्र। सब आगंतुक आगंतुक। एक हम जब आए हैं कोई संबंध हमारा था नहीं, एक दिन ऐसे ही तुम्हारा कोई वस्तु से तुम्हारा कोई संबंध रहेगा नहीं। ये शरीर तक, जिस शरीर को अपना मानते हो, ये भी धोखाबाज, इसको भी तुमको छोड़ के जाना पड़ेगा। क्या कहते हो तुम, मेरा संसार, मेरा बेटा, मेरा बाल बच्चा, ये अज्ञानता छोड़ो, मन से हटा दो, मैं संसारी नहीं हूँ, दृश्यमान सांसारिक भोग्य पदार्थ मेरा नहीं है, तुम्हारा भजन हो जाएगा। मान लो, छोड़ने का जरूरत नहीं है, सिर्फ हृदय से मान लो मेरा कोई नहीं, एक राधा रानी है, इसको जान लो, तुम्हारा भजन हो जाएगा। लेकिन हम एक मानसिक दुर्बलता मन से हम मानने के लिए तैयार नहीं, मेरा बेटा, मेरे बेटी, मेरे कन्या, मैं हूँ, फंसा हुआ है, अज्ञानता, एक बंधन, एक आरोप प्रत्यारोप मात्र, वास्तव सत्यता है नहीं। ये आगंतुक संबंध है, जहाँ संयोग है वहाँ वियोग अनिवार्य। ये संयोग है, एक दिन वियोग होगा। जिसका साथ संयोग हुआ वियोग होगा, शरीर का साथ संयोग होगा ये वियोग होगा, स्त्री पुत्र परिवार संयोग है, पीछे संपर्क हुआ वियोग होगा, दृश्यमान जगत के साथ संबंध हुआ वियोग होगा। वियोग अनिवार्य, ये सत्य है, और संयोग मिथ्या है। तुम संयोग को धारण करके सत्य मान करके बैठो, ये संयोग है, ये सत्य है। भजन कुछ नहीं, एक स्वीकृति, एक मान्यता, अंतःकरण की एक परिवर्तन, क्रियात्मक नहीं, ये भावनात्मक, भावनात्मक परिवर्तन होना चाहिए, ना कि क्रियात्मक। हम लोग क्रिया करते हैं, फिर सजा भी लेते हैं शरीर को, शरीर जटा बना करके बड़ा, इस पे कुछ होता नहीं है। ये तो ठीक है, एक मान्यता प्राप्त समाज जीवन में अच्छा है, ठीक है, वैष्णव है, अच्छा लगता है देखने में, लेकिन अंतर जगत की ये परिवर्तन होनी चाहिए, ये भावनामय, भावनात्मक परिवर्तन होना चाहिए, तो आपका भजन हो जाएगा। और जहाँ भावनात्मक परिवर्तन नहीं, वहाँ बहुत जन्म लग जाएगा, समय लग जाएगा। आप कह सकते हैं आपका मुक्ति कब है, आपको जिस दिन देखेंगे इस हृदय में और कोई इच्छा नहीं, और कोई चाहन नहीं, आ राधे आ प्राणेश्वरी, कहाँ संसार अरण्य में, जंगल में मैं भ्रमित हो रही हूँ, हे प्राणेश्वरी कहाँ तुम।